Hello super investors Brightcom group के बारे में बात करेंगे हम लोग, जिसमें आज ना तो अपर सर्किट लगा, ना तो लोअर सर्किट लगा। हम लोगों को आदत हो चुकी है, एक तो हम चाहते हैं कि डायरेक्ट अपर सर्किट लगे या डायरेक्ट लोअर सर्किट लगे, बट brightcom ग्रुप का शेयर अभी नॉर्मल ट्रेडिंग कर रहा है। कल भी नॉर्मल ट्रेडिंग किया था, आज भी नॉर्मल ट्रेडिंग किया। और हालाँकि हमें उम्मीद थी कि आज अपर सर्किट लगना चाहिए, क्योंकि क्वार्टर वन का जो रिजल्ट का डेट है वो डिक्लेयर हो चुका है, उसके बावजूद भी उसका इम्पैक्ट हमें brightcom ग्रुप के शेयर पे देखने को नहीं मिला। आज एनएसई पर अराउंड 39 लाख शेयर ट्रेड हुए और बीएसई पे around 11 lakh, so all together around 50 lakh share trade हुए हैं, जो कि वॉल्यूम देखा जाए तो काफ़ी कम हो चुका है अभी। मतलब लोग अभी बहुत ज़्यादा एग्रेसिव बाइंग करने के मूड में नहीं है आज, क्योंकि आप देखोगे तो निफ्टी भी फ्लैट ही था, ना बहुत ज़्यादा गिरा ना बहुत ज़्यादा ऊपर गया, कल जैसी क्लोजिंग दी करीब करीब। हालाँकि निफ्टी आईटी में आज गिरावट देखने को मिली 0.70% से, तो उसका इम्पैक्ट भी हमें brightcom ग्रुप पे देखने को मिला। और आज brightcom ग्रुप का शेयर 47 पे क्लोज हुआ अराउंड, जो कि 1.60% के आसपास कल के कंपैरिजन में गिरा ही है। तो फ्रेंड्स अभी देखना यह है कि ये कितना गिरेगा। मार्केट अगर कल भी मंदा रहा तो कल भी थोड़ा नीचे ही जाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स देखिए क्वार्टर वन का रिजल्ट का डेट ऐसा आने के बाद लग रहा था कि तेज़ी आएगी थोड़ा सा, बट क्योंकि अभी थोड़े से जो रिजल्ट्स आ रहे हैं आईटी कंपनियों के वो थोड़े फ्लैट आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं आ रहे हैं। दो चार कंपनी छोड़ दे तो मैक्सिमम कंपनी को रिजल्ट थोड़े से एवरेज आने के कारण लोगों में थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लो है कि क्वार्टर वन का रिजल्ट कितना अच्छा आएगा, ये लोगों को कॉन्फिडेंस नहीं है, इसीलिए एग्रेसिव बाइंग नहीं हो रही है। और इसीलिए brightcom ग्रुप में भी आज हमें अपर सर्किट देखने को नहीं मिला। बट पॉजिटिव बात यह है कि आज शेयर में लोअर सर्किट भी नहीं लगा, नॉर्मल ट्रेडिंग हुआ, तो ये भी एक अच्छी बात है कि वो गिर नहीं रहा है। नहीं तो अगर बहुत ज़्यादा नेगेटिव अगर सेंटीमेंट रहते थे क्वार्टर रिजल्ट के बारे में तो ज़रूर इसमें लोअर सर्किट लगता था। बट अभी भी लोग होपफुल है, क्योंकि ये एडटेक सेक्टर से बिलोंग करता है brightcom ग्रुप का शेयर। और आप जानते हैं कि जून में, जून क्वार्टर में यूएसए में हॉलीडे सीज़न होता है, तो हॉलीडे सीज़न होने के कारण वहाँ पे काफ़ी एडवर्टाइजमेंट होती है, ऑनलाइन प्रमोशंस होते हैं, तो उसका भी एक इम्पैक्ट हो सकता है हमें क्वार्टर रिजल्ट पे देखने को मिले और रिजल्ट अच्छा है। बट ओवरऑल जब तक रिजल्ट नहीं आता है थोड़ा सा इसमें थोड़ा सा स्लोनेस देखने को मिलेगा and brightcom group share will go according to the market. अब थर्टीन अगस्त को, तेरह अगस्त को इसका रिजल्ट आने वाला है, वो आने तक थोड़ा सा हमें वेट करना पड़ेगा, काफ़ी दिन है अभी तो, बट अभी भी इंतज़ार करना पड़ेगा कि कितना इसमें मूवमेंट आता है उसके जब तक brightcom ग्रुप का शेयर मार्केट के हिसाब से ही चलेगा।
अगर कोई नई न्यूज़ आ गई तो बात अलग है। फॉरेंसिक ऑडिट का भी सब लोग वेट कर रहे हैं आउटकम का, जो कि अभी तक आया नहीं है, उसका भी हम सब लोग वेट कर रहे हैं। वो आने के बाद भी हो सकता है इसमें डिसीजन पड़ जाए, पॉजिटिव आएगा तो एग्रेसिव बाइंग होगी और निगेटिव आया तो हो सकता है ये गिरे भी। जिन लोगों को कॉन्फिडेंस होगा कि रिजल्ट पॉजिटिव आएगा फॉरेंसिक ऑडिट का, वो थोड़ा थोड़ा बाय करते हुए चल सकते हैं बाय ऑन डिप के स्ट्रैटेजी से, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने के हिसाब से। और जिन लोगों को डर लग रहा है उन लोगों ने वेट करना चाहिए फॉरेंसिक ऑडिट का, या फिर क्वार्टर वन के रिजल्ट आने तक का इंतज़ार करना चाहिए। क्वार्टर वन का रिजल्ट अगर मार्च का क्वार्टर के कंपैरिजन में बेटर आया तो फिर शेयर में तो अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिलेगी ही। तो देखते हैं क्या होता है। और वैसे भी कल मार्केट में हो सकता है थोड़ी सी अभी, क्योंकि मार्केट बहुत ज़्यादा भागा है पिछले आठ दस दिन में, आप सब लोग जानते हैं, तो थोड़ा सा करेक्शन आना एक्सपेक्टेड भी है और हो सकता है। वैसे भी brightcom ग्रुप का शेयर थर्टी रुपीज़ से फिफ्टी एट रुपीज़ तक गया तो ऑलमोस्ट डबल ही हो गया था। तो अभी थोड़ा सा इसमें गिरावट हो रही है, तो ये नॉर्मल बात है, बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बट मार्केट के साथ ही चलेगा थोड़ा अभी जब तक रिजल्ट नहीं आता है। तो देखते हैं कल क्या होता है brightcom ग्रुप में। Thank you.